जय हिंद दोस्तों, आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक सब इंस्पेक्टर की क्या-क्या ड्यूटीज़ रहती हैं, एक पुलिस स्टेशन में क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उसकी रहती हैं, आपकी ड्यूटी की टाइमिंग्स क्या रहती हैं, आप फैमिली को कितना टाइम दे सकते हैं, इन सभी क्वेश्चंस का आंसर करूंगा। काफ़ी सारे बच्चे मेरे से इन चीज़ों के बारे में पूछते हैं, तो मैंने सोचा इसमें डिटेल वीडियो ही बना दूँ। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, जैसे ही आपकी ट्रेनिंग ख़त्म होती है तो आपका डी कोर्स स्टार्ट होता है, जिसमें आपको एक पुलिस स्टेशन अलॉट कर दिया जाता है। जो भी डिस्ट्रिक्ट आपका, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आपकी पे एलोकेशन आ रही है, उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के किसी पुलिस स्टेशन में आपको जो है ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। वहाँ पर जाने के बाद आप सबसे पहले तो कुछ बेसिक चीज़ें पुलिस स्टेशन में सीखते हैं कि पुलिस स्टेशन वर्क कैसे करता है। अब इससे क्या मतलब है कि देखिए, वैसे तो नॉर्मली एक सब इंस्पेक्टर की ड्यूटी क्या होती है कि he is an investigation officer, उसको क्राइम जो है इन्वेस्टिगेट करना होते हैं, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को हैंडल करना होता है। बट आगे जाके एक सब इंस्पेक्टर एस एच ओ भी बनते हैं, तो उन्हें पूरे के पूरे पुलिस स्टेशन का इंचार्ज भी बनाया जाता है। तो उस केस में आपको ये सीखना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि एक पुलिस स्टेशन वर्क कैसे करता है। तो स्टार्टिंग में आपकी ई आर वी में भी ड्यूटीज़ लगाई जाती है, आपकी माल खाना में, रिकॉर्ड में एज अ डी ओ भी आपको बिठाया जाता है, आपको इस वायरलेस ऑपरेटर एज आपको बिठाया जाता है। तो ये सारी ड्यूटीज़ भी आपसे परफॉर्म कराई जाती हैं ताकि आपको अच्छे से पता लगे कि एक पुलिस स्टेशन में क्या-क्या काम होते हैं और कैसे कैसे उन कामों को किया जाता है। अब इसके बाद सबसे मेन चीज़ आपकी आती है पुलिस स्टेशन की सबसे पहले जो ड्यूटीज़ होती हैं उनको मैं लेके अगर आपको बताऊं तो प्रिवेंशन एंड डिटेक्शन, ये काम होता है पुलिस का मेनली। प्रिवेंशन आपका जो होता है वो लॉ एंड ऑर्डर जो होती है, जैसे आपकी पिकेट लगाई जाती हैं या फिर आपके जो अलग-अलग अरेंजमेंट्स लगते हैं, उनसे जो है आप लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस को हैंडल करते हैं, प्रिवेंट करते हैं क्राइम को फर्दर होने से। सेकंड होता है आपका डिटेक्शन। डिटेक्शन में आपका मेन एक इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का काम आता है, क्योंकि इसमें आपको क्राइम जो है इन्वेस्टिगेट करना होता है, डिटेक्ट करना होता है कि क्राइम हुआ है, कहाँ हुआ है, क्यों हुआ है, किसने किया है, क्रिमिनल को आपको पकड़ना होता है। तो ये मेनली ड्यूटीज़ होती है। अब देखिए, किसी भी पुलिस स्टेशन पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपका पुलिस स्टेशन कहाँ है, किस लोकेशन में है, कि आपकी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन आपको ज़्यादा हैंडल करनी पड़ेगी, आपके अरेंजमेंट्स ज़्यादा लगेंगे, या फिर एज एन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आपको ज़्यादा काम करना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास एफ आई आर्स आपके थानों में इतनी आ रही होंगी कि वर्कलोड इतना ज़्यादा होगा कि आप एज एन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ही वहाँ पर काम करेंगे उन क्राइम्स को टैकल करने में। तो बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि किस एरिया में आपकी पोस्टिंग है, कि आप किस तरीके का क्राइम हैंडल करेंगे। जैसे मान लीजिए आपकी कहीं पे साउथ दिल्ली साइड पे है जहाँ पे क्राइम आपको चीटिंग के क्राइम ज़्यादा देखने को मिलेंगे, तो आपको वो क्राइम हैंडल करने का मौका ज़्यादा मिलता है। वहीं अगर आपका नॉर्थ ईस्ट के एरियाज़ में मंगोलपुरी, सुल्तानपुरी, जहांगीरपुरी इस टाइप के एरियाज़ में आपकी है, तो आपको मोर और लेस क्राइम्स आपके थेफ्ट के, रॉबरी के नाइफ अटैक वगैरह के होते हैं, इस टाइप के क्राइम आपको ज़्यादा देखने के मिलेंगे, तो वहाँ पे उन तरीके के क्राइम का टैकल करा जाता है। अब ये तो हो गई सिचुएशन कि आपको भाई क्या क्या सीखना पड़ेगा, क्या क्या आपको करना होता है। अब इसकी टाइमिंग्स क्या रहती हैं। अब नॉर्मली एक पुलिस स्टेशन में आपकी ड्यूटी इमरजेंसी में लगाई जाएगी स्टार्टिंग में एक सब इंस्पेक्टर की, जिसमें आपकी बारह चौबीस और कभी कभी बारह बारह की भी ड्यूटी रहती है। बारह चौबीस से मतलब क्या है कि बारह घंटे की आपकी ड्यूटी रहेगी, चौबीस घंटे का रेस्ट रहेगा। अब थाने में मान लीजिए वर्कलोड ज़्यादा है या फिर स्टाफ कम है तो आपकी ड्यूटी बारह बारह की भी लगाई जा सकती है, जिसमें बारह घंटे आपकी ड्यूटी रहेगी और बारह घंटे आपका रेस्ट रहेगा। ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है particular police station to police station कि कितने टाइम की आपकी ड्यूटी रहती है। अब कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे भी अराइज होते हैं, जैसे रिसेंटली आपका होली आई थी और होली पे आपको पता है कि कितना ज़्यादा स्ट्रिक्ट पुलिस को होना पड़ता है किसी भी क्राइम को टैकल करने के लिए और क्राइम को प्रिवेंट करने के लिए। होली एक ऐसा त्यौहार है जहाँ पर लोग बहुत बढ़ चढ़ करके इसको मनाते हैं, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन एक जगह पे इकट्ठा होती है, तो वहाँ पर क्राइम को, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन करने के लिए, क्राइम को प्रिवेंट करने के लिए पुलिस को बहुत ज़्यादा एक्टिव रहना पड़ता है। और ऐसे टाइम पे जनरली, जैसे मान लीजिए होली पे, छब्बीस जनवरी पे, पंद्रह अगस्त पे, दिवाली के टाइम पे, ऐसे टाइम पे पुलिस की जो वर्किंग आवर्स होते हैं, जो आपकी ड्यूटी होती है, वो और ज़्यादा बढ़ जाती है और ज़्यादा आपका शेड्यूल जो है वो एक्टिव हो जाता है। इनफैक्ट कभी कभी ऐसा नहीं होता है कि जैसे मेरी सुबह आठ से शाम के आठ तक ड्यूटी थी, ट्वेल्व बारह घंटे की इमरजेंसी थी, और उस इमरजेंसी के साथ साथ मुझे अरेंजमेंट भी देना पड़ा था, पर्टिकुलर पिकेट पे, पर्टिकुलर जगह पे मेरी चेकिंग के लिए भी ड्यूटी लगाई गई थी। तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे टाइम पे आपके ऊपर वर्कलोड बढ़ जाता है और ऐसे टाइम पे आपका घर जाने के लिए आपको बहुत कम टाइम मिलेगा। आप घर पे चले भी जाएंगे तो गए, तैयार हुआ हुए, नहाए धोए, फ्रेश हुए और फिर आपको वापस अपने पुलिस स्टेशन वापस आना पड़ सकता है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा टाइम पे भी डिपेंड करती है। अब मान लीजिए कोई ऐसा टाइम है कि आपके एरिया में ज़्यादा क्राइम हो नहीं रहा, ज़्यादा जो वहाँ पर है थेफ्ट वगैरह या फिर दूसरे अदर क्राइम्स है वो इतने नहीं हो रहे, तो उस सिचुएशन में आपकी ड्यूटीज़ थोड़ी कम भी हो जाती हैं। जैसे आपकी एट टू एट ही ड्यूटी है तो आप गए, वो करी और वापस आ गए, फिर आपको दोबारा कोई कॉल करके बुलाएगा भी नहीं। बट एक बात बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि police are twenty four seven three sixty five days on job. आपको कभी भी कॉल करके बुलाया जा सकता है इमरजेंसी सिचुएशंस में। अब मान लीजिए मेरी आठ से आठ की ड्यूटी थी और शाम को सात बज के चालीस मिनट पे, पैंतालीस मिनट पे एक हीनियस क्राइम की कॉल आ जाती है, मर्डर हो जाता है, कोई कोई सुसाइड कमिट कर लेता है या फिर कोई ऐसे छेड़छाड़ हो जाती है, कहीं कोई ऐसा क्राइम हो जाता है जहाँ पे मेरी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब उस क्राइम को पंद्रह मिनट में हैंडल करना नहीं है पॉसिबल। अब आपको यही पता नहीं लगता कि कॉल आने के बाद और रात को बारह एक दो कब बज गए उस कॉल को हैंडल करते हुए। तो इस चीज़ पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। तो कभी भी एक दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर की जॉब इतनी फिक्स नहीं होती जैसे आपकी ऑफिस की जॉब हो गई कि भाई टेन टू फाइव का मतलब टेन टू फाइव है, पाँच बजे तो मैं घर आ जाऊँगा। एक दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर में ऐसा नहीं होता। आप छुट्टी को लेके अगर बात करेंगे तो छुट्टी आपको वीकली रेस्ट कभी मिल जाता है, कभी सिचुएशन ज़्यादा स्ट्रिक्ट रही, ज़्यादा क्रिटिकल होती है तो सेंसिटिव ज़्यादा सिचुएशन होती है तो उस टाइम पे आपको वीकली रेस्ट नहीं मिलता। आपके थाने में स्टाफ कम है तो आपको रेस्ट नहीं मिलेगा। आपके थाने में अब अगर सब कुछ परफेक्ट रहता है कि थाने में स्टाफ भी है, आपकी सिचुएशन भी ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन्ड है, आपने अपने सारे उनको आपकी जो भी केसेस थे उनको भी अच्छे से टैकल कर रखा है, तो उस टाइम पे आपको वीकली रेस्ट भी मिलेगा, आप टाइम पे अपने घर भी जा सकते हो, अपनी फैमिली के साथ भी टाइम बिता सकते हो। तो ये सब बहुत अलग अलग सिचुएशन पे डिपेंड करता है। अब ये तो थी देखिए पुलिस स्टेशन की बात। अब नॉन आप एक एज एन सब इंस्पेक्टर आप स्पेशल स्टाफ में भी जाएंगे, आप क्राइम ब्रांच में भी जाएंगे, आप एसओ भी लगेंगे सीनियर ऑफिसर्स का। तो उन सब चीज़ों में आपकी जो ड्यूटीज़ होती है, आपकी टाइमिंग्स होती है, वो थोड़ी चेंज हो जाती है। अब जैसे मान लीजिए आप कोई ऑफिस में चले गए, कहीं पे ऑफिस वर्क आपका है जहाँ पे, तो वहाँ पे आपको सैटरडे संडे भी ऑफ मिल जाएगा। आप डीएपी में चले गए, डीएपी की पोस्ट होती है, वहाँ पे भी आपको टाइम मिल जाता है फैमिली को देने के लिए। पर अगर आप पुलिस स्टेशन में रहेंगे या आप सेल में, मान लीजिए पुलिस स्टेशन छोड़िए, आप स्पेशल सेल में है, क्राइम ब्रांच में है, वहाँ पे टाइम आपको और भी कम मिलेगा। आप इतने ज़्यादा जो हार्ड एंड क्रिमिनल्स होंगे उनको पकड़ने के लिए इतने ज़्यादा बिजी रहोगे कि कभी कभी तीन तीन चार चार दिन पाँच पाँच दिन आपको घर आने का टाइम नहीं मिलेगा। मेरे फादर भी इसी डिपार्टमेंट में रहे हैं और उन्होंने स्पेशल सेल में क्राइम में काफ़ी ज़्यादा टाइम बिताया, तो मुझे पता है कि उनके लिए जॉब करना और कितना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, अपनी फैमिली के को टाइम दे पाना कितना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इस जॉब को काफ़ी ज़्यादा हार्ड भी बना देती हैं। आपका टाइम कोई भी ऐसा फिक्स इसमें नहीं होता। अब इसके अलावा देखिए, ये तो आपकी स्टार्टिंग की हो गई कि आपको मैंने जॉब का थोड़ा आइडिया दे दिया। अब इसके अलावा एक और ड्यूटी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की होती है, वो होती है आपकी कोर्ट में। आप कोई भी क्राइम को इन्वेस्टिगेट करोगे, किसी को भी आप पकड़ के लाओगे, तो उसको आपको पता है रूल है चौबीस घंटे के अंदर अंदर कोर्ट में जज के सामने पेश करना होता है आपको। आपको उसकी पीसी या जेसी जुडिशियल कस्टडी या पुलिस कस्टडी उसकी लेनी पड़ती है। वहीं जब उसका केस कोर्ट में आता है तो फिर आपको भी अपने बयान देने के लिए जाना पड़ता है, आपको भी अपना केस रखने के लिए जाना पड़ता है, फाइल्स आपको तैयार करनी पड़ती है। तो फिर ये सारी चीज़ें भी आपको अपनी जॉब के साथ साथ करनी होती है। आपका जनरली क्या होगा, जब आप थोड़ा आपको experience हो जाएगा, साल दो साल आप इसमें जॉब कर लेंगे, कुछ केसेस को आप हैंडल कर लोगे, तो नॉर्मली क्या शेड्यूल हो जाता है कि आपकी मॉर्निंग तो सारी कोर्ट में चली जाती है आपकी, आठ बजे से या दस बजे से भी ड्यूटी है तो एक दो तीन बजे तक का तो टाइम आपका कोर्ट में चला जाएगा। कोर्ट में चीज़ें हैंडल करने के बाद आपको थाने आना पड़ता है, फिर थाने में सिचुएशन को हैंडल करना पड़ता है, वहाँ पे केसेस को देखना पड़ता है, फिर उसके बाद रात को आपको टाइम मिलता है तो आप घर जाते हैं। वहीं आपको अगर जो प्रमोशन मिल गया, जैसे थाने में क्या रहता है, एक सबसे ऊपर होता है आपका एस एच ओ। तीन इंस्पेक्टर्स नॉर्मली थाने में रहते हैं, एक आपके एस एच ओ होते हैं, एक ए टी ओ होते हैं, एक ब्रावो होते हैं। जो ब्रावो होते हैं वो आपकी इन्वेस्टिगेशन के हेड रहते हैं और जो आपके ए डी ओ होते हैं वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस को हैंडल करते हैं। एस एच ओज जो होते हैं वो पूरे थाने को सबसे ऊपर रहते हैं और फिर वो पूरे थाने को संभालते हैं। तो जब आप इस पोजीशन पे पहुंच जाएंगे, आपका प्रमोशन हो जाएगा, तो आपका टाइम और भी ज़्यादा आपको पुलिस स्टेशन में देना पड़ता है, आपका शेड्यूल और ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है। तो एक Delhi police की सब इंस्पेक्टर की जॉब जो है वो ऐसे टेन टू फाइव, या फिर काफ़ी बच्चे मेरे से पूछते हैं भाई कितने घंटे की जॉब है, कितने घंटे हमको करनी पड़ेगी, कितना टाइम हम घर वालों को दे सकते हैं, कितनी छुट्टी हमें मिलती है, ये कुछ भी फिक्स नहीं होता। हाँ, आपकी पंद्रह सी एल, थर्टी ई एल और, और भी दूसरी वेकेशंस है, लीव्स है जो आपको मिलती है, बट वो लेने की कब, कब आप उन्हें ले सकते हैं, किन सिचुएशंस में आप ले सकते हैं, वो सारी चीज़ें आपकी ड्यूटी पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती हैं। इमरजेंसी सिचुएशंस में आपकी सारी की सारी छुट्टियां भी कैंसिल कर दी जाती हैं, आपकी छुट्टी पे कोई हो तो उन्हें भी वापस बुला लिया जाता है। इतना ज़्यादा इस जॉब में आपको जो है टाइम वो लेके चलना पड़ेगा, कुछ भी ऐसे फिक्स नहीं होता। बाकी इस वीडियो में मैंने आपको अपनी तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा समझाने की कोशिश करी कि क्या एक ड्यूटीज़ परफॉर्म करनी पड़ती है एक सब इंस्पेक्टर को, क्या क्या टाइमिंग्स रहती है। स्टिल अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं। कुछ मैंने इसमें गलत कह दिया हो या फिर कुछ इसमें आपको लगा हो कि ठीक नहीं कहा, थोड़ी ड्यूटी चेंज होती है, कुछ वो होता है, तो मैंने अभी भी ज्वाइन करी है पुलिस, तो थोड़े से उस चीज़ में हो सकता है मेरे यहाँ में सिचुएशन अलग हो, किसी और पुलिस स्टेशन में सिचुएशन अलग हो। उसके लिए मैं आपको फ्यूचर में कोई और वीडियो डिटेल में और दूसरी पोस्टिंग्स के बारे में ज़रूर डालूंगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। आप ऐसे ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिएगा। इन सब चीज़ों से हमें भी मोटिवेशन मिलती है। ऐसे ही अपना प्यार दिखाते रहिए। जल्दी ही आपसे फिर मुलाकात होगी। जय हिंद।